इसकार जहिंजे भारत आपका स्वागत एपकी सेवन भारत में और इसमें मौझूद है वाराट सी चिनईपुर्च औरावे पर जहाँ पर एक मॉर्बल कजरिया टाइल सोरूंग का घाटन किया रहा है यहाँ पर मुख्यातित फिनिस्सिंग ने भी उत्री काटन किया है आप आपको यहां के जो कजरिया के मटेरियल से उनको दिखाएंगे उनके क्वालिटी किस तरीके के है आई है आप जो कंपनी के जो ओनर है हम इसे आपकी मुलाकात कराते हैं और जो कंपनी के लोग है उनसे भी आपकी मुलाकात कराएंगे और आपको दिखनाएंगे आपकी कर्साय करते हुए हम आप शिर्वात करेंगे जो कंपणी के उनर है सब्सक्राइब असार आपका मैं सब्सक्राइब करते हो चलिए मेरा नाम प्याक्षु शिंग है यह मेरा फरूं का नाम अन्ट पारपल है जो अमरा बाइपास चिटेली रोड पे है यह विट्रफाइब दे इसा बाskां वाह था का शिर्फाइब यह मे रेकरे पारेंगे विक्तीुदर टैल हों doğru का शिंग को टिंक यह उनर है ज्याल मतंट इंग है यह और शिंग क्या टरीकिए कई है जर्फाइब शिंचरी आइब टो शिंग कुझेश लिए ताइन है यह अर्फिब कार दुबाने होंगे, आपकी आई हमें क्यों अलोगा है? जोड़े हुए ते जो कि इस शोरूम के ओनर है और आपको बताते हैं अभी तक इससे बड़ा कोई शोरूम नहीं उपेर हुआ है यह बहुत बड़ी बात है यहां इस वाराणसी के लिए चिते पुर्चोनाय पर आपका यह सोरूम इस देट है और अम चाहिएंगे कि आप लो करें और इस सोरूम के बादे में कहाँ पहर कैसे देखिए कजारिया विश्व की साफी सबसे बड़ी कंपनी है और सब जानते हैं कि जाने इंडिया की नंबर बन कंपनी है और करीब 100 मियं स्कॉर मिटर के आसपास की प्रोड़ेक्शन के पैस्ट है और जो अगली कंपनी है वो चौथी पांच भी छटे पोजिशन पर आती है यानि कजारिया और अपने कंपटिटर्स के बीच में कोई दूसरा गैप है कि जो दूसरी कंपनी है वो भी बहुत उसके रेंज की इसाब से प्रोड़ेक्ट की इसाब से मैन पाउर की इसाब से कोई कजारे के लिए कंप हमारे एजे में राहूल और ये बनारस वाला बेल्ट राहूल के अंडर आता है और मैं प्रियांशु को बहुत-बहुत मुबारक देता हूं प्रियांशु ने सुन्दरपूर में एक शोरून खोला था करीब तीन साड़ी तीन हजार स्क्वार फीट के आस पास है फिर प्र और इनके इसाब से बनारस एक ऐसा प्रांथ है जो इतना अपकमिंग है और अगर हम पूरा रेंज और बनारस के लोगों को अगर हम कजारिया क्या बना रहा है अगर हम उसको प्रवाइब नहीं कर सकते हैं फिर मतलब इस पर बात बनती नहीं है तो इन्होंने फिर अगर बना रहे हैं अपने ओफिस बना रहे हैं मॉल बना रहे हैं आप सब जानते हैं कि कजारिया में क्या किस तरह का रेंज अगर आपको कजारिया का पूरा रेंज देखना है तो सिंगल पॉइंट स्लूशन है यहां पर सिंगल पॉइंट है जहां पर आ सकते हैं और सिर् तो अगर आप कुछ भी प्लान कर रहे हो आप जो भी आप सोच रहो एक बर जरूर आईए देखिये क्योंकि जो भी आप घर बना रहे हैं वो 10-15 साल के लिए हैं तो आज के हिसाब से अगर आप सरेक्ट करेंके यह नौ कि आपने लगा लिया आप तीचा साल बाद बाद आप कुछ बंग ठुछ अगर अड़ आप, घर साल कर दो भी आप साल कि झाल कर बाद कर दो कि आप से तो आप धुछ दो भी आकि यत्र झाल झाल